Hindi भाषा के अंदर अनेक तरह के मुहावरे शामिल किए गए हैं, जिनका वाक्य में प्रयोग होने पर वाक्य बड़ा ही सुंदर व रोचक बन जाता है। और आज का हमारा मुहावरा है इधर की उधर करना। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर इधर की उधर करना मुहावरे के अर्थ और इस मुहावरे के वाक्य prayog के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इधर की उधर करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है चुगली करना। दोस्तों, जब किसी व्यक्ति के द्वारा कही गई बात को कोई बढ़ा चढ़ाकर किसी दूसरे व्यक्ति को बताता है, यानी उस बात में अपनी कुछ बात और जोड़ देता है, जिसके कारण से वह बात बढ़ जाती है और फिर जब वह किसी को बताई जाती है तो उस बात का सही अर्थ नहीं रहता है और उस बात का कुछ और ही अर्थ निकलता है। इस तरह से उस व्यक्ति के द्वारा कही गई बात को किसी अन्य व्यक्ति को बढ़ा चढ़ाकर कहने को ही चुगली करना कहा जाता है और इस तरह से चुगली करने को ही इधर की उधर करना कहा जाता है। यानी इधर की उधर करना मुहावरे का अर्थ है चुगली करना होता है और जहाँ पर चुगली करने की बात होती है वहीं इस मुहावरे का वाक्य prayog किया जाता है। इधर की उधर करना मुहावरे का वाक्य prayog। पहला वाक्य prayog, मैंने तो उसे जरा सा कहा था पर उसने मेरी बात को इधर की उधर कर दिया। दूसरा वाक्य prayog, लाल सिंह की इधर की उधर करने की आदत है, उसे कोई बात मत बता देना। तीसरा वाक्य prayog, महेश ने राजेश की बात को इधर की उधर कर दिया जिससे दोनों भाई में झगड़ा हो गया। चौथा वाक्य prayog, अनीता तो अपने घर की बात ही इधर से उधर करने के लिए आ जाती है, भला उस पर भरोसा कर कर कोई बात भी नहीं बता सकते। पांचवा वाक्य prayog, प्रताप ने तुम पर भरोसा कर कर कहा था पर तुमने उसकी बात को इधर की उधर कर दिया। छठा वाक्य prayog, जरा धीरे कहो, अगर महेश ने सुन लिया तो वह इधर की उधर करते देर नहीं लगाएगा। दोस्तों, इस तरह से इधर की उधर करना मुहावरे का वाक्य prayog किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।